तो बैस्ट लैप्टॉप और स्टूरेंट्स के लिए तो बई अगर आप स्टूरेंट्स अगर आप पढ़ते हो कॉल युनिवस्टी में कहीं भी पढ़ते हो यह वीडियो श्पैशली आपके लिए अगर आपका प्रिजिट चालिस हजार है आज मैं इस पर रेंज में आपक ईसको लैप्टॉप बताओंगा उसका और जा सकते तो सबसे पहले मैं आपको बतातों तो वो यह रीजन देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं लेकिन अपग्रेड करने का option आपको नहीं देखने को मिलता है जो कि सच में मानस पॉइंट आ जाता है अगर इसके में प्राइस देंज की बात करूँ आपको 41,000 के budget में MI Notebook 14 देखने को मिल जाते है इसका display quality ब web camera free देखने को मिल जाता है तो प्लस पॉइंट तो इस laptop के देखने को मिलता है लेकिन मानस पॉइंट भी आपको देखने को मिल जाता है जो कि आप RAM को अपग्रेड नहीं कर सकते हैं अगर RAM को अपग्रेड करने का option मिल जाता है तो या 12GB ही अगर आपको देखने को मिल जात लेकिन तो जीबी का जो ज्यादा रहा वो आपको 47000 के बजट में देखनी को मिलता है तो इस बजट अपने प्राइस रेंच से वह वहां आगे निकल जाता है तो मैं आपको निकल जाता है तो आपको अपको अपक्रेड़ करने का उप्शन भी तो नहीं मिल रहा ना ठीक है त लेकिन आप प्रक्रेट आप उसको नहीं कर सकते जो कि सच में 1-5 देखने को मिल जाता है तो आप देख लेना अगर आप इसकी और जाना चाहते हो आप जा सकते हो अभी बात कर लेते इसकी थोड़ी सी में स्पेसिफिकेशन की थोड़ा से मैं आपको डीपली बता देता हूं तो यह डिस्प्ले की बातों को 14-inch Full HD Plus डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जो की एंटी गले डिस्प्ले है प्रसासर की बातों को i5 10th generation के साथ देखने को मिलता है तो प्रसासर बहुत अगड़ा है ठीक है स्टूरेज की बातों को 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 512GB SSD देखन को मिल जाता है प्लस आपको MX350 भी मिल जागा 2GB के साथ लेकिन उसका प्राइज आपके बजट से अपर चल जाएका ठीक है अप्रेनी सिस्थम की बात करूं आपको विंटो 10 मिल जाती है लेटेस्ट वर्जन 64-bit के साथ बैंटरी की बात कर देता है प्लस आपको 65W का fast charger देखने को मिल जाएंगी तो यह मैंन स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया है MI notebook 14 के वैसे यार laptop पूरा लोड़ेड है लेकिन माइनस पांट थोड़ा सा आ जाता है तो आपको डिस्क्रिप्शिन बाक्स में देखने को मिल जागा अब आगे बात करते है है number four number four की बात करूं number four पर यार मैंने रखिया HP 14 को तो यार बहुत बंदे मुझे मैं सही करते हैं कि मुझे HP का laptop चाहिए मुझे में इसका कलर बहुत उट करता है ठीक है मैं आपको रिक्मेंड भी करना जाता हूँ अगर आपने लेना है तो भाई ब्लैक कलर मुझे ज्यादा सी उट लगा आप उसके और जा सकते हो प्लस आपको फॉर इंच की डिस्प्ले देखने को मिल जाती जो कि 16 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिल गी आपको आई थ्री देखने को मिल जाता है टैंट जनवरेश्ट के साथ प्लस आपको SSD देखने को मिल एट जीवी रैम भी मिल जागी जिसको आप 16 जीवी तक एक्सपेंडेबल भी कर सकते हो तो यार अगर आपने कोई हैवी सॉफ्टर यूज करना है आफिस वर्क के लिए चाहिए है जा स्टुडेंट ओपर ठीक है मल्टी डास्किंग करनी है या अगर आपने डेली यूज के लिए इस लैप्तॉप को लेना है तो आप ले सकते हो इसली नॉर्मली आप काम कर सकता आपको कोई भी इश्यू नहीं आने वाली यार आपको 10th generation के साथ में मिल जाएगा आपको 11th generation के साथ में मिल जाएगा लेकिन 11th generation का price increase हो जाता है वह आपको 42,000 के बज़र में या 43,000 के बज़र में देखने को मिलता है तो अगर आप extra pay कर सकते हो आपको HP का ही laptop चाहिए तो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आप I3 11th generation के और चल ज जाए अपको 256 भी मिल जाएगी आपको 512 GB मिल जाएगी लेकिन उसका price ओड़ा से increase हो जाएगा ठीक है graphic card की बात करो आपको integrated graphic card मिल जाता है अभी बात करते है integrated graphic card और dedicated graphic card में क्या देखने को बलता है तो या जो dedicated graphic card होता है उसका storage अपना होता है 2 GB हो गया 4 GB हो गया 6 GB हो गया storage की तो वो RAM से ही लेगा उसका कोई अपना storage नहीं देखने को मिल जाता है तो उसको कहते है integrated dedicated dedicated होते है जिसकी अपनी storage होती है like 2 GB 4 GB 8 GB जितना भी मतलब होता है ठीक है operating system की बात करूं आपको Windows 10 देखने को मिल जाता है प्लस आपको MS Office देखने को मिल जाता है 2019 version battery की बात करूं आपको 7 hours का battery backup provide कर देता है price की बात को 40,500 के बदर में HP 14 देखने को मिल जाता है तो मैंने आपको बता दिया प्लस मैं आपको कहा देना चाहता हूं भी अगर आप भी उन बंदों में से आते हैं जिनको HP या Dell का ही laptop चाहिए मैं आपको कहा चाहता हूं कि आप HP 14 के और जा सकत है तो बहुत मुझे मैं जरूर बताना कि भाई मैंने ब्लैक कल्द में लिए लिंक पर वैड़ कि आपको डिस्कुपिशन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा अब आगे बात करते है नम्बो थ्री की बात करूई है नम्बो थ्री पर मैंने रखा लिनोवो आइडिया ब्लेक भी देखने को मिल जाता है जो की लिनोवो लैपटापो बैग है जिसके प्राज की मैं बात कुरो आपको दो सुक्तेर, के उजले के वे वह ब्लेकर बैगं देखने को मिल जाता है। अपको आई three देखने को मिलेगा 10th generation के साथ उसके बाओ आपको 8GB RAM मिल जाएगी जिसको आप expandable कर जाकते हो 12GB तक प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी light weight laptop प्लस आपको MS Office भी देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन तो यहार में स्पेस्फिकेशन मैंने आपको बता दिया जिनो वो आइडियापैट स्लिम 3i कि या स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा तगड़ा है प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा सही है एंड बई जो बैक देखने को मिलता है न उसका प्राइस 2000 देखने को मिलेगा अगर आप सर्च आउड करना चात आप जा सकते हो आगे बात करते हैं नमबर टू की बात करें नमबर टू पर यार मैंने रखिया असूस जैन्बुक अल्ट्रा फिफ्टीन को अगर इस लैप्टॉप की बात करूं सबसे पहले आपको लाइट वीड और बहुत प्यारे हैं आपको बहुत पसंद आने वाला ह जाता है तो अगर आपने इस लैप्टॉप के और जाना है आप जा सकते हो प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूं ये 2020 मॉडल है इसके प्राइस रेंज की बात करूं ये लैप्टॉप आपको 41,000 या 42,000 के बज़र में मिलेगा बट अगर आप इसको ले ले तो आपके लि पहले ही बता चुका हूं कि आपको इसलिए मैं स्ट्लेश डिजान तो मिली जाता प्लस ये तीन कलर्स में देखने को मिलता है जो भी कलर आपको सही लगता है बहुत चाले जाना लेकिन मुझे ग्रें बहुत ज़्यादा सही लगता ठीक है प्लस आपको फोर्टू फाइव का बैटरी बैकप पर वाइड कर देता है अगर मैं इसकी वेड की बात करूँ आपको वान केजी एट हंडड़ ग्राम में असूस वीवोबिक अल्टरा फिफ्टिंग देखने को मिल जाता है मैं आपको जो में स्पैसिटिकेशन है थोड़े से बता देता हूं आपको डीपली तो कर जकते हो प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मैं जाते हैं तो यार मैं आपको एक चीज़ रेक्मेंट और करना जाता हूं अगर आपको वान टीवी एचली देखने को मिलते हैं यार उसकी और बिल्कुल भी मत जाना है ऐसे मत देखना है कि आपको वान टीवी स्टूरे में अगर आपको डाट आपगरा ट्रांसफर करते हो ना बहुत पकने वाले यार वह बहुत गंदी चीज़ है मैं उसको रिकमेंटर नहीं करता है अगर आपने लेनी है तो पढ़ी SSD आपके लिए बैस लियो सकते है चाहिए अगर आपने 256 ले ली ना वह भी बहुत जाता है आपने डाट आपगरा ट्रांसफर करना है यह जल्दी कर देता है इसका प्रजिन किया जाए एच डी डी के साथ ग्राफिक कार्ण की बात करूं मैंने आपको पहले बता दिया कि आपको 41,000 के बजिन में या 42,000 के बजिन में ये स्पैसिफिकेशन के साथ असूस वीडो laptop के अभी ज्यादा समय खराब नहीं करते हैं आगे बात करते हैं नंबर वान की बात करने से पहले बई मैं आपको इतना कहते हैं जाता हूँ अगर आपका ब्रेट चालिस हजार से अपर नहीं जा सकता है लेकिन अगर आप 4000 एक्सट्राप सकते हैं तो आपके लिए असूस जैनक्त के बताई है वो आपके लिए बैस्त धील हो सकते हों अगर देतें कर सकते हो 16 GB तक आपको 5 12 GB SSD देखने को मिल जाते है प्लस आपको 2 GB जो है ग्राफिक कार देखने को मिल जाते है तो भी अगर आपने office work के लिए चाहिए अगर आपने ऐसा student यूज़ करना है उसके बाद भी अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना है gaming करना जाते हो normal setting पर अगर आपने 1080p पर video acting करनी है ये laptop आपके लिए perfect deal हो सकता है और ये आपको 45,000 के बदर में मिल जागा मैं इसका link परवाइड कर दूँगा कई पर इसकी offer बगारा भी लगती रहती है और भी सस्ते में देखने को मिल जाते है लेकिन अभी इसकी offer को काता है नहीं देखने को मिलती है लेकिन मैं try करूँगा इसका link मैं provide कर दूँगा आपको description box में देखने को मिल जागा अगर आपने चावड करना है आप चावड भी कर सकते हो भी बात करते है इसके main specification की तो display की बात करूँ आपको 14-inch full HD plus display मिल जाथी जो की IPS panel display है पर processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाथी परस आपको expandable भी कर सकते है परस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाथी graphic card की बातों को NVIDIA G4 MX350 देखने को मिलता है जो की 2GB के साथ आता है operating system की बात करूँ आपको Windows 10 दे जाते है battery की बात उनको 8 hours का battery lack provide कर देता है 8 से कम ही करेगा अगर आपने को heavy software यूज़ करना है 5-6 hours का ही battery backup provide करेगा ठीक है अगर आप normal यूज़ करते हैं फिर आपको 8 hours का battery backup provide कर देता है ज्यादा भी कर देगा अगर आप ज्यादा यूज़ ही नहीं करोगे तो battery जो battery है वो ज्यादा नहीं लगने वाली ठीक जीडीजी बात है normal बात है ठीक है price की बात करूँ आपको 45,000 के बज़र में Acer Aspire 5 देखनी को बल जाता है main specification मैंने आपको बता दिया Acer Aspire 5 के इसको इस budget management number one पर इसलिए रखा भी अगर आप extra pay कर सकते हो थोड़ा सा अगर आप extra pay कर सकते हो आपको laptop बहुत अगरा मिल जाता है अगर आपने video editing करने है gaming करने है जा अगर आपने कोई भी hardware software यूज़ करना है आप इस laptop के और जा सकते हो बहुत अगरा मिल जाता है उसके बाद अगर आपने as a creator काम करना as a developer काम करना student office पर के लिए चाहिए अगर आप teachers पढ़ते हो पढ़ाते हो आपके लिए भी ये laptop perfect deal हो सकते है आप इस laptop के और जा सकते हो एंड अगर आपका बढ़र चालीस हजार है तो असूस के और से जो laptop बताया वह आपके लिए बैस्ट है अगर आपका बढ़र चालीस हजार से भी कम है तो भई लिनोव ओ आइडिया पैट सलेम 3 आई आपके लिए बैस्ट डील हो सकता है आपको 37,000 के बढ़र में मिल जाता है जो की सच में भई लाप्टोप है अभी मैंने आपको इतने लापटोप बता धी है जो भी आप लेना चाते है और सभी या झाल, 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 झाल.